प्रिय शिक्षार्थियों, आशा है आप इस कोविड महामारी में सुरक्षित और स्वस्थ होंगे। मैं Upendra Nath Tiwari, प्रवक्ता शिक्षा विद्या शाखा, उत्तर प्रदेश राजर्षि टंडन मुक्त विश्वविद्यालय प्रयागराज, आपका हार्दिक स्वागत करता हूँ। आज शिक्षा स्नातक विषय के प्रथम प्रश्न पत्र शिक्षा के सिद्धांत Principles of Education के अंतर्गत प्रथम इकाई Rajya Aur Shiksha के अंतर्गत राज्य के संप्रत्यय और राज्य के प्रकार और उसका शिक्षा से संबंध पर चर्चा हो चुकी है। इसी इकाई में इसके आगे राज्य और शिक्षा के संबंधों की ऐतिहासिक पृष्ठभूमि, शिक्षा पर नियंत्रण और शैक्षिक अभिकरण के रूप में राज्य के कार्य पर चर्चा की जाएगी। Rajya Aur Shiksha के संबंध की ऐतिहासिक पृष्ठभूमि। यदि हम शिक्षा के ऐतिहासिक पृष्ठभूमि पर नज़र डालें तो हम देखते हैं कि जब से राज्य स्तरीय शासन व्यवस्था अस्तित्व में आई, तब से ही शिक्षा व्यवस्था पर कम या अधिक राज्य का प्रभाव रहा है, चाहे वह प्रभाव सहयोग के रूप में हो या वह प्रभाव अधिकार के रूप में रहा हो। अब हम विभिन्न कालों के चर्चा शुरू करते हैं। वैदिक काल में शिक्षा को महत्वपूर्ण स्थान प्राप्त था। इस काल में राज्य द्वारा शिक्षा व्यवस्था ब्राह्मण वर्ग के हाथ में सौंपी गई थी। वैदिक कालीन शिक्षा गुरुकुल प्रणाली पर आधारित थी। शिक्षण अधिगम का संपूर्ण कार्य ब्राह्मण वर्ग के पास ही था, इसमें राज्य का कोई हस्तक्षेप नहीं था। शिष्य गुरु के पास ही रहकर शिक्षा प्राप्त करता था। शिक्षा प्राप्त करने तक शिष्य की संपूर्ण जिम्मेदारी गुरु पर ही होती थी। यह शिक्षा व्यवस्था कोलाहल से दूर प्रकृति की गोद में होती थी। कोलाहल से तात्पर्य है कि भीड़ भाड़ से हटकर किसी ऐसे स्थान पर जहां बिल्कुल शांति हो और वहां पर कुछ प्राकृतिक चीज़ें मौजूद हों।
शिष्य गुरु के आदेश का पूर्णतः पालन करते थे। उस समय शिक्षण को एक पुनीत कार्य माना जाता था तथा समाज में भी गुरु का सम्मान सर्वोपरि होता था। इस काल में राज्य द्वारा गुरुकुल आश्रम को उसकी आवश्यकता के अनुरूप दान के रूप में धन उपलब्ध कराया जाता था। राज्य द्वारा गुरुकुल को सभी प्रकार की सुरक्षा व सुविधा प्रदान की जाती थी। इस प्रकार उपरोक्त तथ्यों से स्पष्ट है कि राज्य द्वारा गुरुकुल को पूर्ण रूपेण सहयोग एवं प्रोत्साहन प्राप्त था ताकि गुरुकुल आश्रम की शिक्षा की व्यवस्था के विकास में किसी प्रकार का अवरोध उत्पन्न न हो। बौद्ध काल में Rajya Aur Shiksha। बौद्धकालीन शिक्षा प्रणाली वैदिक या ब्राह्मणीय शिक्षा प्रणाली का ही परिवर्तित तथा संशोधित रूप माना जाता है। बौद्ध शिक्षा के प्रमुख केंद्र मठ और विहार थे। कुछ मठों तथा विहारों ने विश्वविद्यालय के रूप में प्रगति कर अधिकाधिक प्रसिद्धि प्राप्त की, जैसे नालंदा, तक्षशिला, विक्रमशिला, वलभी तथा कांची आदि। इस काल में आश्रमों का स्थान बौद्ध संघों तथा मठों ने ले लिया। आचार्य मठों तथा संघों में शिक्षार्थी की देखरेख अपने पुत्र के समान करते थे। डॉक्टर अल्तेकर के अनुसार छात्र और उसके शिक्षक के संबंध पुत्र और पिता के समान होते थे। आचार्य वैदिक काल की ही भांति अपने शिष्यों की दिनचर्या निश्चित करते थे। शिष्यों के वस्त्र, भोजन, आवास आदि की व्यवस्था किया करते थे तथा पूरे मनोयोग से शिक्षा प्रदान करते थे। प्रोफेसर एस पी चौबे के अनुसार गुरु के सुधार, उनकी सेवा तथा मानसिक शांति का भार शिष्य पर ही था और शिष्य के शारीरिक, नैतिक, बौद्धिक तथा आध्यात्मिक विकास का उत्तरदायित्व गुरु पर था। सारी शिक्षा व्यवस्था का संचालन मठों द्वारा निश्चित किए गए नियम तथा सिद्धांत के अनुसार किया जाता था। मौर्य तथा गुप्त शासकों के द्वारा मठों के संचालन के लिए पर्याप्त आर्थिक सहायता प्रदान की गई। शिक्षा के प्रति अपने दायित्वों का निर्वहन करते हुए इन शासकों द्वारा अनेक मठों एवं विहारों का निर्माण कराया गया। इससे प्रतीत होता है कि शिक्षा के क्षेत्र में अपने कर्तव्यों का पालन करते हुए राज्य द्वारा शिक्षा के विकास में अपना महत्वपूर्ण योगदान प्रदान किया।
अच्छा अच्छा मुस्लिम काल में राज्य और शिक्षा। इस काल में शासकों का मुख्य उद्देश्य साम्राज्य विस्तार था। राज्य तथा केंद्रीय स्तरों पर मुस्लिम शासकों ने शिक्षा के किसी भी विभाग की स्थापना नहीं की। वैसे इन शासकों ने शिक्षा के प्रचार प्रसार में रुचि ली। इस काल में प्राथमिक शिक्षा एवं उच्च शिक्षा के दो प्रमुख केंद्र थे या स्तर थे। इन स्तरों से संबंधित ही मकतब तथा मदरसों की स्थापना की गई थी। मकतब में प्राथमिक शिक्षा एवं मदरसों में उच्च शिक्षा की व्यवस्था की गई थी। अतः यह कहा जा सकता है कि उन्होंने शिक्षा पर बहुत ज़्यादा ध्यान तो नहीं दिया, लेकिन उसकी उपेक्षा भी नहीं की गई तथा इस काल में विद्वानों को राजाश्रय भी प्रदान किया गया था। आधुनिक काल में राज्य और शिक्षा। ब्रिटिश शासन की स्थापना के पश्चात राज्य की ओर से शिक्षा के विकास पर विशेष रूप से ध्यान दिया गया। ब्रिटिश कालीन शिक्षा के अंतर्गत वुड का आज्ञा पत्र तथा हंटर आयोग द्वारा भारतीय इतिहास में महत्वपूर्ण परिवर्तन किया गया। अठारह सौ चौवन का वुड का घोषणा पत्र भारत में शिक्षा का मैग्ना कार्टा माना जाता है। 19 जुलाई अठारह सौ चौवन को भारतीय शिक्षा नीति को प्रकाशित किया गया। मैकाले का विवरण पत्र शिक्षा के क्षेत्र में मील का पत्थर पत्थर साबित हुआ। शिक्षा के प्रसार एवं विकास हेतु अन्य आयोग जैसे हंटर कमीशन तथा सैंडलर आयोग आदि। शिक्षा के विकास में आज़ादी के पश्चात ही राधाकृष्णन आयोग, मुदालियर आयोग, कोठारी आयोग, राष्ट्रीय शिक्षा नीति उन्नीस सौ छियासी तथा संशोधित राष्ट्रीय शिक्षा नीति उन्नीस सौ बानवे आदि अनेक आयोगों का गठन किया गया। इस प्रकार उपरोक्त तथ्यों से स्पष्ट होता है कि राज्य एवं शिक्षा का आपस में घनिष्ठ संबंध है। राज्य द्वारा शिक्षा के विकास में अहम योगदान किया गया तथा शिक्षा के माध्यम से राज्य का विकास तीव्र गति से हुआ। शिक्षा पर नियंत्रण। शिक्षा पर नियंत्रण का प्रश्न बहुत जटिल है एवं विवादास्पद है। कुछ विद्वानों का मत है कि शिक्षा पर राज्य का नियंत्रण होना चाहिए, तो कुछ का मानना है कि शिक्षा राज्य के नियंत्रण से मुक्त होना चाहिए, अर्थात शिक्षा पर नियंत्रण सामाजिक संस्थाओं का होना चाहिए, तो कुछ का मानना है कि शिक्षा पर व्यक्तिगत अधिकार होना चाहिए।
राज्य के नियंत्रण से मुक्त शिक्षा। इस विचारधारा के विद्वानों का मानना है कि शिक्षा राज्य के नियंत्रण से मुक्त होना चाहिए। इनका मानना है कि राज्य का शिक्षा पर नियंत्रण से स्वतंत्र चिंतन में बाधा उत्पन्न होती है। व्यक्ति राज्य द्वारा इंगित शिक्षा में ही ज्ञान प्राप्त करने का प्रयास करता है। व्यक्ति को स्वतंत्र वैज्ञानिक खोज करने एवं आविष्कार का समुचित अवसर प्राप्त नहीं हो पाता है। राज्य के नियंत्रण से व्यक्ति के व्यक्तिगत रुचि और साधनों पर ध्यान नहीं दिया जाता, जिस कारण व्यक्ति के पूर्ण व्यक्तित्व का विकास नहीं हो पाता। राज्य द्वारा निर्देशित नियमों का पालन करना पड़ता है, जिस कारण शिक्षार्थी तथा वैज्ञानिक राज्य की कठपुतली बनकर रह जाता है, उसकी स्वतंत्रता अवरुद्ध हो जाती है। शिक्षा पर राज्य का नियंत्रण। इस विचारधारा के विद्वानों का मानना है कि शिक्षा राज्य के नियंत्रण में होना चाहिए। यदि शिक्षा को व्यक्तिगत नियंत्रण पर छोड़ दिया जाएगा तो सभी शिक्षण संस्थाएँ व्यावसायिक संस्थाएँ हो जाएँगी। ऐसी संस्थाएँ शिक्षकों को कम वेतन देंगी, जिससे उन्हें योग्य शिक्षक नहीं मिलेंगे या योग्य शिक्षकों का शोषण होगा, जिससे शिक्षा का स्तर और गिर जाएगा। ऐसी संस्थाएँ केवल अपना हित देखती हैं तथा शिक्षार्थियों के हितों की भी उपेक्षा करती हैं। अतः शिक्षा पर राज्य का नियंत्रण होना चाहिए, क्योंकि राज्य ही छात्रों, विद्वानों तथा समाज की आवश्यकताओं के अनुरूप सही दिशा निर्देश प्रदान करता है। राज्य के पास ही सबके साथ न्याय करने की क्षमता होती है। शैक्षिक अभिकरण के रूप में राज्य की कार्य। शिक्षा के व्यक्ति के व्यक्तित्व का संपूर्ण विकास करती है। शिक्षा राष्ट्र के चतुर्थिक विकास की आधारशिला होती है। अतः राज्य शैक्षिक अभिकरण के रूप में अपने कर्तव्यों एवं दायित्वों का निर्वहन करता है। राष्ट्रीय शिक्षा योजना का निर्माण और उसका संचालन। राज्य का सर्वप्रमुख कर्तव्य है कि वह एक शैक्षिक अभिकरण के रूप में राष्ट्रीय शिक्षा योजना का निर्माण करे। राष्ट्रीय शिक्षा योजना ऐसी होनी चाहिए जिसमें प्रत्येक व्यक्ति को अपने सर्वांगीण विकास हेतु समुचित अवसर उपलब्ध हो सके, चाहे वह किसी भी जाति, वर्ग या धर्म का क्यों न हो।
राज्य की शिक्षा योजना का निर्माण सभी स्तरों के लिए होना चाहिए, अर्थात प्राथमिक, माध्यमिक एवं उच्च शिक्षा। योजना में राज्य की भावनात्मक एकता भी परिलक्षित होनी चाहिए। योजना का निर्माण सुरक्षा, तत्कालीन परिस्थितियों तथा आवश्यकता को ध्यान में रखकर किया जाना चाहिए। राज्य का सर्वाधिक महत्वपूर्ण कार्य यह है कि वह यह ध्यान रखे कि योजना ठीक प्रकार से संचालित हो रही है या नहीं। शिक्षक प्रशिक्षण की व्यवस्था करना। शिक्षक राष्ट्र का निर्माता होता है। वह राष्ट्र की संपत्ति माने जाने वाले विद्यार्थियों को एक कुशल कारीगर की भांति सुंदर सांचे में ढालता है। अतः राज्य का दायित्व है कि वह शिक्षकों को दक्ष बनाने हेतु उनके प्रशिक्षण की व्यवस्था करे। सैन्य प्रशिक्षण की व्यवस्था करना। राज्य द्वारा छात्रों में सैन्य गुणों का विकास करना चाहिए, जिससे आवश्यकता पड़ने पर देश की सेवा कर सके। इसके लिए प्रशिक्षण की व्यवस्था तथा सैन्य स्कूलों की स्थापना करनी चाहिए। हमें इसके लिए इजराइल को देखना चाहिए, जहाँ पर बच्चों से ही आ, इसकी ट्रेनिंग शुरू हो जाती है, उनको सैन्य प्रशिक्षण शुरू से ही दिया जाता है। हमारे यहाँ भी ऐसी व्यवस्था करनी चाहिए। राज्य का दायित्व है कि युवा पीढ़ी सॉरी बेरोजगारी दूर करने के लिए व्यावसायिक प्रशिक्षण की व्यवस्था करना। राज्य का दायित्व है कि युवा पीढ़ी के लिए शिक्षण प्रशिक्षण की ऐसी व्यवस्था करे कि वह समाज पर बोझ न बने, बल्कि कुछ समाज को दे सके। उसे रोजगार के अवसर उपलब्ध होने चाहिए। राज्य द्वारा विद्यालयों में तकनीकी शिक्षा की व्यवस्था तथा व्यावसायिक विद्यालयों की स्थापना करनी चाहिए। व्यक्ति की रुचि के अनुसार राज्य को शिक्षा की व्यवस्था करनी चाहिए। बौद्धिक विकास के प्रति राज्य के कार्य। राज्य के द्वारा ऐसी परिस्थितियाँ उत्पन्न करनी चाहिए जिससे बालक अपना सर्वांगीण एवं सर्वोत्तम विकास कर सके। बालकों के क्षमता एवं रुचि के अनुसार विकास का अवसर उपलब्ध कराना चाहिए। प्राथमिक और माध्यमिक स्तर की शिक्षा को सभी के लिए अनिवार्य होना चाहिए। राज्य को चाहिए कि जो बालक उच्च शिक्षा प्राप्त करने में रुचि रखता हो, उसे ही उच्च शिक्षा का अध्ययन करने के लिए भेजना चाहिए। शेष सभी को उनके रुचि एवं योग्यता के अनुसार व्यावसायिक प्रशिक्षण दिया जाना चाहिए ताकि वह रोजगार प्राप्त कर सके। राज्य द्वारा समय समय पर सेमिनार, प्रदर्शनी तथा प्रतियोगिता आदि का आयोजन कराना चाहिए। कलाकारों को सम्मानित करने एवं संरक्षण प्रदान करने की व्यवस्था करनी चाहिए। इससे कलाकारों का मनोबल बढ़ता है। राज्य में उपलब्ध साधनों जैसे टेलीविज़न, रेडियो, समाचार पत्र तथा सांस्कृतिक कार्यक्रमों का ठीक प्रकार से उपयोग होना चाहिए। यदि इसका दुरुपयोग होगा तो समाज पर इसका बुरा प्रभाव पड़ेगा, जिससे नैतिक एवं बौद्धिक पतन हो सकता है। सारांश रूप में हम कह सकते हैं कि राज्य और शिक्षा परस्पर संबंधित है। वैदिक और बौद्ध काल में शिक्षा के विकास में राज्य संरक्षक की भूमिका में अपना योगदान प्रदान किया। मध्यकाल में साम्राज्य विस्तार के कारण शिक्षा पर कम ध्यान दिया गया। ब्रिटिश शासन काल में राज्य द्वारा शिक्षा के विकास के लिए काफ़ी प्रयास किए गए। स्वतंत्रता के पश्चात शिक्षा राज्य का प्रमुख विषय बन गया। शैक्षिक अभिकरण के रूप में राज्य द्वारा योजना का निर्माण, शिक्षक प्रशिक्षण, व्यावसायिक प्रशिक्षण, बौद्धिक विकास तथा सैन्य प्रशिक्षण आदि कार्यों को संपादित कराया जाना चाहिए। यह चर्चा यहीं पर समाप्त होती है। धन्यवाद।